Hello friends and welcome back to my YouTube channel. तो कैसे हो आप लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। तो आप लोगों का फिर से एक बार स्वागत है मेरे इस चैनल में कुकिंग विथ काजल ब्लॉग। तो मैं आज मैं अपने इस चैनल पे एक नया रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। जी हाँ, आज मैं बनाने वाली mix वेज baby corn के साथ। तो चलिए इस रेसिपी की शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ मैं रेसिपी रेसिपी बनाने से पहले जो इसमें मटेरियल लगेगा मैं वो दिखा देती हूँ। तो ये है शिमला मिर्च, प्याज, गाजर, बीन्स, टमाटर, जो इसको मैं सबको रफली कट किए हैं और ये है लास्ट में baby corn, जो यहाँ मैं baby corn से सब्जी ऐड कर रही हूँ। तो चलिए हम चलते हैं अगला स्टेप पे। तो baby corn के बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ baby corn को कट कर लेते हैं। तो इसका आगे पीछे का थोड़ा सा भाग कट करके इसको बीच से कट करके और फिर इसको दो भाग में काट लेते हैं। आपको जैसे पसंद हो आप इसको जैसा भी शेप देना चाहते हैं। तो मैं इसको ऐसे शेप दे देती हूँ दो टुकड़ों में। तो ये देखिए हमारा baby corn कट चुका है। तब हम चलते हैं अगला स्टेप पे। तो यहाँ मैं कढ़ाई गरम कर चुकी थी। यहाँ साबुत जीरा, तेज़ पत्ता और मैं यहाँ खड़ी सॉरी हरी मिर्च का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो इसको मैं टुकड़ों में काट ली है जो हम यहाँ अब हमारा जब मसाला यहाँ चटक जाए तो अब हम प्याज जो रफली कट कर किए थे उसको हम फ्राई करते हैं। तो यहाँ एक मिनट के लिए प्याज को फ्राई करना है, यहाँ ज़्यादा नहीं क्योंकि सारे सब्जी को हम यहाँ एक एक सेकेंड के लिए फ्राई करना है, क्योंकि हम mix वेज बना रहे हैं तो सारे सब्जी का जो हमारा स्वाद है ना वो एकदम बरकरार रहना चाहिए। जो सब्जी का हमारा कलर है वो दिखना चाहिए, इसमें जो क्रंच है वो ख़त्म नहीं होना चाहिए। तो सब्जी सारे जितने भी खड़े खड़े और एकदम हरी भरी दिखेगी ना, अभी जितना भी कलरफुल है तो वो बहुत यही होता है एकदम mix वेज का एकदम परफेक्ट तरीका सब्जी बनाने का। तो मैं शादी पार्टी में mix वेज बनता है ना तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। ज़्यादा मसाला में होता है ना कि ज़्यादा मसाला तेल खा के आदमी उब जाता है। तो चलिए आज सिंपल सा एकदम मैं सब्जी आप लोगों को ट्राई करके दिखा रही हूँ बना के। तो आप लोग भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही अच्छी और हेल्दी फूड ये रेसिपी है। तो चलते हैं अगला स्टेप पे। तो यहाँ मेरा जब प्याज फ्राई हो चुका था तो उसके बाद मैं यहाँ ऐड की थी बीन्स और उसके बाद मैं ऐड की थी यहाँ गाजर और उसके बाद यहाँ मैं ऐड कर रही हूँ यहाँ गोभी। तो यहाँ सबको जो भी आप सब्जी ऐड कर रही हैं मात्र एक एक सेकेंड का यहाँ टाइम का गैपिंग देखना है। तो मैं एक एक सेकेंड एक सेकेंड के बाद मैं सारे सब्जी को ऐड करके उसको अच्छे से मिलाते हुए सारे सब्जी को फ्राई कर लिए हैं एक एक सेकेंड पे। अब हमारा जब ये सब्जी देखिए कितना ज़्यादा कलरफुल और अच्छा लग रहा है ये रेसिपी। तो जब हमारा ऐसे फ्राई हो जाए तब हम यहाँ ऐड करते हैं लास्ट में शिमला मिर्च। तो शिमला मिर्च को हम लास्ट में ऐड करते हैं क्योंकि शिमला मिर्च हमारी जो होती है एकदम सॉफ्ट होती है और बहुत ज़्यादा फ्राई हो जाती है जल्दी से, इसलिए मैं इसको लास्ट में ऐड की हूँ। अब सबको अच्छे से मिला देते हैं और सबको अच्छे से मिलाने के बाद।
हमको तो बहुत ही अच्छा लग रहा है, अभी से खाने का मन कर रहा है, इतना ज़्यादा कलरफुल, बहुत ही और ठंडी के मौसम में बहुत ही ये ज़्यादा स्वादिष्ट है, क्योंकि इतना ज़्यादा सब्ज़ी आज मैं एक साथ सबको मिक्स करके बना रही हूँ तो बहुत ही ज़्यादा पौष्टिक हुआ ना, सारे सब्ज़ी हमारे एक साथ मिल गए तो बहुत ही ज़्यादा पौष्टिक वाले सब्ज़ी हो गए। तो चलिए तो हमारा ये मिक्स हो गया, तब हम इसको पाँच मिनट के लिए ढक के गैस का फ्लेम कम करके और इसको एकदम धीमे धीमे गैस का फ्लेम कम करके और इसको स्टीम से इस सब्ज़ी को आज मैं पकाने वाली हूँ। तो इसे यहाँ मैं ऐड कर रही हूँ नमक, तो नमक मैं यहाँ स्वाद के अनुसार ऐड की हूँ। उसके बाद है आधा चम्मच हल्दी पाउडर, तो हल्दी पाउडर आधा चम्मच यहाँ मात्र कलर के लिए। और उसके बाद ये है गरम मसाला, तो गरम मसाला मैं यहाँ एक चम्मच ऐड कर रही हूँ, ये फ्लेवर के लिए, जो इसे सब्जी का फ्लेवर है ना वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। और लास्ट में यहाँ ऐड कर रही हूँ चाट मसाला, तो चाट मसाला से हमारे सब्जी एकदम चटक लगती है, एकदम खट्टी वाली जो स्वाद आती है बहुत ही अच्छा लगता है एकदम सब्जी हमारा। तो इसको हम अच्छे से मिला के और कवर करके पाँच मिनट के लिए ढक देते हैं, ताकि जो हमारे देखिएगा स्टीम से एकदम हल्के हल्के एकदम गैस का फ्लेम कम करके बहुत ही आसानी से सब्जी बहुत ही अच्छे से एकदम पक जाएगी। तो चलिए देखिए हमारा कितना अच्छा है। तो वीडियो अगर आप लोगों को अच्छी लगी तो प्लीज़ दोस्तों लाइक ज़रूर से कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब प्लीज़ कर दीजिएगा, बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि मेरी वीडियो की हर नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो यहाँ देखिए पाँच मिनट के बाद जब हम ढक्कन हटाएं तो कितना अच्छा हमारा सब्जी एकदम परफेक्टली एकदम फ्राई हो जाएगी। देखिए सारे सब्जी हमारे खड़े खड़े, सारे सब्जी का जो क्रंच है ना वो भी नहीं ख़त्म हुआ, एकदम सब्जी भी अच्छा से एकदम फ्राई हो गई एकदम ये स्टीम पे। गोभी भी गोभी हमारा जो है देखिए एकदम खड़े खड़े बिल्कुल टूटे भी नहीं है। तो ये होता है एकदम परफेक्टली सब्जी बनाने की अच्छी सी एकदम निशानी है, ये है परफेक्ट, मतलब इसको कहते हैं एकदम हंड्रेड परसेंट सब्जी परफेक्ट हमारा बना है। तो हम यहाँ लास्ट में ऐड करते हैं यहाँ baby corn, इसको भी मिलाते हुए याद रखिएगा इन सारे सब्जियों को बस हल्के हल्के हाथों से मिलाना है ताकि जो हमारी सब्जी है वो टूटे नहीं। तो इसको भी अच्छे से baby corn को मिला के और हम अच्छे से ऊपर नीचे मिला देते हैं ताकि हमारे एक दूसरे में एकदम मिल जाए, मेल्ट हो जाए सब्जी। अब इसको अच्छे से ढक के पाँच मिनट के लिए छोड़ देते हैं। तो पाँच मिनट के बाद हम मिलते हैं यहाँ पे। तो ये देखिए पाँच मिनट के बाद जब हम ढक्कन हटा के देखिए ये सब्जी हमारी, मैं इसमें पानी एक चम्मच भी नहीं ऐड की, इसमें इतना पानी छोड़ चुका है, क्योंकि यहाँ मैं टमाटर भी ऐड की थी तो वीडियो स्किप हो गया था, सॉरी। तो देखिए टमाटर के वजह से ही इतना पानी हमारा छोड़ चुका है ये सब्जी। तो ये अपने स्टीम से ही इतना ज़्यादा सब्जी हमारा पक गया और आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा भाप आ रहा है सब्जी से, स्टीम बहुत ज़्यादा निकल रहा है। तो ये देखिए फाइनली हमारा सब्जी का लुक देखिए, सारे सब्जी हमारे खड़े खड़े एकदम क्रंची सा दिख रहे हैं। तो है ना एकदम परफेक्ट और मस्त सब्जी। तो चलिए हम इसका प्लेटिंग कर लेते हैं। ये देखिए गोभी हमारे एकदम खड़े, baby corn भी एकदम पक चुका है, गाजर, टमाटर, शिमला मिर्च सब कुछ मतलब खड़े दिख रहे हैं, प्याज भी है।
मुँह में पानी आ रहा है ना सब्ज़ी देख के तो एकदम ठंडी के लिए ये mix वेज् बहुत ही स्वादिष्ट और पौष्टिक वाले सब्ज़ी है। तो बहुत ही अच्छे लगता है ये सब्ज़ी। तो आप लोग भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए मेरे इस trick को follow करके और अपने फ्रेंड और फैमिली के साथ शेयर कीजिए। बहुत ही पसंद आएगी ये रेसिपी। बिना कम तेल मसालों की ये सब्ज़ी है, बहुत ही अच्छी लगती है और इसे गर्मा गर्म रोटी के साथ सर्व कीजिए, बहुत ही अच्छी लगती है ये ये सब्ज़ी। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। फिर मिलते हैं नए वीडियो में। Bye friends.